अमेरिकी राष्ट्रपती डोनल्ड ट्रॉम्प ले अमेरिकी मूलधार का मिडिया लाई जो बाइडेन को पक्षे लियेको रा आख्फन पक्षेका समसार संप्रेशन न गरेको आरोपलगाये काचन साथे उनली सोदेकाचन फेक निउस मिडिया ले किन बारंबार जो बाइडेन चुनामा निर्भाचित भाइकोर आगामी जनुवरी में राष्ट्रपती बनने प्रसारण करी रहेकाचन गता साथ आव राष्टरपाति या निर्भाच्चन को नतिजा सार्वाजनिक गरदे अमेरिकी मुलधार का मिडिया ले जो बाइडन निर्भाच्चित भाई को रागामी राष्टरपाति अब उने ही बनने समचार सम्प्रेशन करे का थी पेंचिल भेनिया लगायत केई निडायक राजे को मत परिनाम सार्वजनिक भाय पचिने बाइडेन निर्भाचित भाय को पक्का भाय को थियो शोई अनुरूप CNN, New York Times, BBC, AP लगायत मीडिया ले उप्तस्माचार सुरुमाई संप्रेशन गरे का थि तर ट्रूम्प ले बाइडेन ना चुनाम मा ध्धावाली गरे को रन थिजाद चोरे को आरोप लगाये पत्रकार समेलन गरी आगामी सासन कसको आत्मा पुगने अईलेने भनन नसकीने पंदाई फेरी मत गड़न ना गरन पने अड़ान राखे का थि उनले चुना बिरुदम हुद्धा समेत दायर गरे तर उनको उजुरी सुन वाइफाई ना ही जो आईतवार भने ट्रूम्प ले पहिलो पटक ट्वीट मा लेखे का थे बाइडेन ने जिते तर तेसको केही घंटा में उनले और को ट्वीट गर दे लेखे की तर फेक न्यूज मीडिया को नजरमा मातरी उनले जीते का हुन बास्तविक्तामा हामी जीचों अमेरिकी निर्भाचन अधिकारी हरूले भने यस पटक अमेरिकी निर्भाचन इतियांस में सबी भन्दा निस्पक्षय भयको प्रतिक्रिया दिये का चन चुनावी परिणाम अंसर्ट्रम्प ले 232 इलोक्ट्रल कलेज भोट मातरी ले आये का थे जबकी राश्ट्रपति बन्दक लागी 270 भोट ले उनुँ पर्षा